DENGUE fever Test क्या है? अब हम बात करते हैं DENGUE fever क्या होता है। यह एक प्रकार का वायरल फीवर जो एडिस मच्छर के काटने से फैलता है। यह टेस्ट कब किए जाने चाहिए? बुखार के एक या दो दिन के बाद एन एस वन, बुखार के पाँच से दस दिन के बीच I G G I G M test, P C R test भी किया जा सकता है। DENGUE fever के लिए कौन से टेस्ट किए जाते हैं? एन एस वन, इससे पेशेंट के रक्त में वायरस एंटीजन की मौजूदगी जान सकते हैं। आई जी जी आई जी एम टेस्ट की मदद से डेंगू हुआ है अथवा नहीं, इसकी जानकारी मिलती है। पीसीआर टेस्ट बुखार के पाँच से छः दिन के बाद प्लेटलेट्स काउंट कम हो तो डेंगू की आशंका हो सकती है। DENGUE fever के क्या लक्षण हैं? तेज़ बुखार सौ से ज़्यादा, उल्टी मिचली टाइप की और सिर दर्द, हड्डियों और मांसपेशियों में दर्द, त्वचा पर रेश। DENGUE fever Test में अगर पॉजिटिव है, इन टेस्ट के पॉजिटिव होने का क्या मतलब है? जैसे एन एस वन पॉजिटिव मतलब पेशेंट को डेंगू है। यदि आई जी एम पॉजिटिव और आई जी जी निगेटिव है तो पेशेंट को डेंगू। यदि आई जी जी आई जी एम पॉजिटिव है तो पेशेंट को डेंगू है। यदि आई जी एम निगेटिव है और आई जी जी पॉजिटिव है तो पेशेंट को पहले कभी डेंगू हुआ होगा। पीसीआर पॉजिटिव है तो पेशेंट को डेंगू है। बुखार के पाँच से छः दिन के बाद प्लेटलेट्स कम हो तो टेस्ट की ज़रूरत है। तो दोस्तों, अगर ये जानकारी डेंगू से रिलेटेड आपको अच्छी लगती है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अभी तक इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों नमस्कार, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।